देखिए, घुटनों में जब भी ग्रीस कम होने लग जाए तो आपको बाजार का ग्रीस इस्तेमाल नहीं करना है कि आप मोटरसाइकिल वाला ग्रीस ले आएं और अपने घुटनों पे लगा लें, उससे ग्रीस बढ़ जाएगा। बहुत से लोग मेरे कमेंट में कहते हैं सर वो ग्रीस भी हम क्या यूज कर सकते हैं। देखिए, Ghutno Ki Greece अलग होती है, वो ग्रीस अलग होती है, स्पेयर पार्ट्स वाली। इस ग्रीस को कम होने का मतलब यह है कि आपके अंदर वो सिम्टम्स दिखाई देने लग जाते हैं, जैसे कि घुटनों की रगड़, कटकट की आवाज़, सूजन और दर्द। जिस दर्द के लिए आप रोजाना पेन किलर ले रहे हैं। ये इसलिए देखिए ऐसा होता है, स्ट्रक्चर बताता हूँ आपको घुटनों का कि जैसे दो हड्डियां हैं, इनके बीच में एक लेयर होती है जो चिकनी होती है, जिसको कॉर्टिलेज बोलते हैं। साइंस की भाषा में, डॉक्टरों की भाषा में कॉर्टिलेज बोलते हैं। जैसे आपने घोड़े की खुर देखा है, उसके नीचे नाल लगाते हैं ना, तो जिससे कि खुर ना घिसे, नाल उसकी सेफ्टी करता है। इसलिए ऐसे ही मतलब आपकी सेफ्टी करता है कॉर्टिलेज आपके घुटनों की, तो ये घिसने से बचाता है। अब आपका खान पान, आपकी लाइफ स्टाइल, आपका आलस, एक्सरसाइज नहीं करना, कुछ भी खा लेना, समय से नहीं खाना, अनाप शनाप चीज़ों का इस्तेमाल करना, धीरे धीरे इन्हीं चीज़ों से आपके घुटनों की कॉर्टिलेज डैमेज होती जा रही है। और जब ये डैमेज होने लग जाती है, उसी दिन से आपके घुटनों में चबक चलना, चींटी खाना, पेन होना, सूजन होना, ये स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि उस जगह का जो चिकनाहट है वो ख़त्म हो जाती है, जिसको हम अपनी भाषा में ग्रीस बोल सकते हैं। ठीक है, तो एक तो अपने कैल्शियम पर विशेष तौर पर ध्यान रखना है, क्योंकि कैल्शियम भी आपको अपनी हड्डियों के लिए सबसे मतलब मायने रखना चाहिए। आपको ये बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना कि कैल्शियम की कमी आपकी बॉडी में होने लगे। कैल्शियम को बरकरार रखने के लिए मिल्क प्रोडक्ट लेते रहिए, दूध हल्दी लेते रहिए। ठीक है, रात को एक गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी। अब मैं आपको कॉर्टिलेज के रिपेयर रिकवर करने के लिए, इसकी रिपेयर करने के लिए आपको एक बेहतर चीज़ बताता हूँ, यानी ग्रीस बढ़ाने के लिए बेहतर चीज़ बताता हूँ। आपको मैं पहले भी कई वीडियोस में काफ़ी चीज़ें बता चुका हूँ, लेकिन अब मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ वो भी आपकी ग्रीस बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मददगार होती है। पहली चीज़ होती है अखरोट। अखरोट में कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे इन्फ्लामेशन को रोकते हैं, घुटनों के अंदर चिकनाहट पैदा करते हैं, सूजन को कम करते हैं और पेन को कम करते हैं। यानी आपने सोच लिया कि भाई मुझे अब घुटनों में ऑपरेशन कराना है, घुटनों को बदलवाना है। देखिए बात ऐसी है, आप थोड़ा पेशेंस रखिए, रोजाना तीन अखरोट रात को भिगो के और सुबह उनका सेवन स्टार्ट कर दीजिए। अखरोट पूरी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं, लेकिन आज ये वीडियो घुटनों के ऊपर है तो मैं डेडिकेट घुटनों के ऊपर आपको अच्छी सलाह दूंगा कि आप तीन अखरोट रोजाना लेना शुरू कर दीजिए।
इसके साथ साथ आप दूसरा नुस्खा भी यूज कर सकते हैं। जैसे आपने सुबह अखरोट ले लिया, साथ में दूसरा नुस्खा भी यूज कर सकते हैं। अब देखिए एक बात और बताऊं, आपने अगर पहली वीडियो देखकर किसी आप नुस्खे को फॉलो कर रहे हैं तो वो भी आप लेते रहिएगा, ऐसा नहीं कि उसके साथ ये भी आप स्टार्ट कर दें। आपको इतने सारे नुस्खे एक साथ लेने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आज मैं दो नुस्खे आपको एक साथ लेने के लिए बोल रहा हूँ, उन्हीं को एक साथ लेना है। सुबह अखरोट ले लिया आपने, और अखरोट लेने के बाद अब जैसे पूरा दिन आप अपने काम काज पे निकल गए, जैसे ही शाम होती है तो शाम को एक काम करना, एक गिलास पानी में आठ दस पत्ते हार श्रृंगार के पौधा आता है, हार श्रृंगार के पत्ते दुचल के और एक गिलास पानी में उनको उबालने के लिए रख देना, ठीक है। और ये नुस्खा आपको जब आप सो जाते हैं रात को, उसके बाद ये नुस्खा आपको पी के सोना है, ठीक है। जैसे आपने एक गिलास पानी को गर्म उबाल, एक दो उबाल उसमें आ जाने चाहिए और उसको छान के ठंडा करके जब इस पानी को पीजिए। देखना है Ghutno Ki Greece को कितना जल्दी रिकवर होने में हेल्प मिलता है, बहुत जल्दी। इतना जल्दी कोई दवा भी काम नहीं कर पाती, क्योंकि आयुर्वेद में आयुर्वेद दवाओं का खजाना है, नॉलेज नहीं है लोगों को, इसलिए लोग इंस्टेंट रिजल्ट के लिए, फास्ट रिजल्ट के लिए तुरंत मेडिकल पर जाते हैं और पेन किलर ले आते हैं। और पेन किलर अपनी बॉडी में कितना डैमेज करती है आपको पता नहीं है। इम्यून सिस्टम को डैमेज कर देती है, नर्वस सिस्टम को डैमेज कर देती है, ठीक है। और आप इन्हीं दवाओं पर डिपेंड हो जाते हैं, फिर धीरे धीरे ये पेन किलर भी काम करना बंद कर देती है। तो जड़ से रोग को ख़त्म कीजिए, अंदर उसकी तह तक पहुंचिए, समझ गए, जहाँ से स्टार्ट हुआ है। तो कार्टिलेज की रिपेयर करने के लिए, Ghutno Ki Greece बढ़ाने के लिए, चिकनाहट बढ़ाने के लिए आपको ये कदम उठाना पड़ेगा। एक साथ ये दोनों नुस्खे करने होंगे। देखना रिजल्ट आपको बहुत बेहतर तरीके से मिलेगा। रोजाना करना और जब तक आराम नहीं मिले जब तक करते रहना। इसका रिजल्ट आपको जब भी पता लग जाएगा आपको धीरे धीरे। आप बीस दिन करना, एक महीना करना, आप इतने दिनों से वैसे भी काफ़ी पेशेंस आपने रखा हुआ है, खूब आप दवा ले रहे हैं फिर भी, तो मैं आपको वो चीज़ बता रहा हूँ जो Ghutno Ki Greece बढ़ाती है। धन्यवाद।